अब की बार 400 पार, लेकिन चार भी पार अब की बार नहीं हो पा रहा है। ऐसा, जी हाँ, ऐसा सच में सामने आया है खबर, क्योंकि आप सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये 400 पार का नारा सिर्फ और सिर्फ जनता को भ्रमित करने के लिए दिया गया है क्या, क्योंकि जिस तरीके का 400 पार का नारा मोदी जी ने लगा दिया है और उसके पीछे भाजपा के लोग नारा दिए हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन चलिए आपको देश की राजधानी में हुए इलेक्शन को लेकर बताते हैं कि कैसे भाजपा चार सीट भी नहीं ले पाई। जी हाँ, चार सीट भी नहीं ला पाई, जीरो, नील बटा सन्नाटा खाते में आया है। दरअसल दोस्तों, जेएनयू के अंदर चुनाव हो रहा था, यहाँ पर लेफ्ट विंग के लोग जो है चुनाव लड़ रहे थे और राइट विंग के लोग भी इस चुनाव में पार्टिसिपेट कर रहे थे। यानी कि बेसिकली जो भाजपा से जुड़ा हुआ संगठन है एबीवीपी, उस संगठन के लोग जेएनयू के अंदर हो रहे चुनाव का जो जोरों शोरों से जो है भगवा लहराकर प्रचार प्रसार कर रहे थे। पूरी उम्मीद थी लोगों को कि एबीवीपी ही इस चुनाव को जीत पाएगा, लेकिन अफसोस की बात, 400 पार 400 पार का नारा लगाने वाली पार्टी के खाते में, यानी कि उससे जुड़े हुए संगठन के खाते में एक भी सीट नहीं आया है। यानी कि चारों का चार सीट जो है वो लेफ्ट विंग के हाथों में गया है। और इसको लेकर अब तमाम लोग यही लिख रहे हैं कि 400 पार का नारा तो मोदी जी ने बहुत बढ़िया दिया, लेकिन चार सीट भी नहीं ला पाई है। चार सीट में BJP के संगठन का सुपड़ा साफ हो गया है। विकास बंसल लिखते हैं कि अब की बार 400 पार जेएनयू में भाजपा वाली एबीवीपी का सुपड़ा चारों सीट पर पार हो गया, यानी कि वो हार गए। आरएसएस को भेजो मेल, एबीपी हो गया फेल। जेएनयू में लेफ्ट विंग की बहुत बड़ी जीत हुई है, जिसको लेकर तमाम जो है अभी लोग यही लिख रहे हैं कि कैसे भारतीय जनता पार्टी से जुड़े संगठन का क्या हाल हुआ। जेएनयू में जबरदस्त तरीके से जश्न मनाया जा रहा है और एबीवीपी जो है वो हार गए हैं। अब ऐसा कैसा चुनाव हुआ दोस्तों जहां पर BJP की हार हो गई, जो इतने बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं वो छोटे से इलेक्शन में हार गए हैं। अब जेएनयू के लोग जो है वो जबरदस्त तरीके से जश्न मना रहे हैं और तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। होली का टाइम है और लोग रंगों के साथ इस जश्न में डूबे हुए हैं। जेएनयू छात्र संघ चुनाव में सभी सीट पर एबीपी बुरी तरीके से हार गई है। इस वीडियो को आप साफ तौर पर देख सकते हैं, ढोल नगाड़े के साथ जश्न मनाया जा रहा है। आगे देखिए, एक मुकनायक की तरफ से शेयर किया गया है कि छात्र संघ चुनाव में नीले रंग में रंगा जेएनयू, जय भीम की गूंज, जनरल सेक्रेटरी के पद पर बीएपीएसए बसपा की प्रत्याशी आर्या ने दर्ज की बड़ी जीत, एबीपी के अर्जुन आनंद को 926 वोटों से हरा दिया। इतने बड़े वोटों के मार्जिन से जेएनयू में एबीवीपी के कार्यकर्ता जो है हार गए हैं। अब अशोक कुमार पांडे जो इतिहासकार हैं वो इस पूरी जानकारी को लेकर लिखते हैं कि पाँच हजार वोटों वाली एक यूनिवर्सिटी के चुनाव को 2014 के बाद जिस तरीके से राष्ट्रीय मुद्दा बना दिया गया था, वो आश्चर्यजनक है। एबीवीपी की शुरुआती बढ़त के बाद राष्ट्रीय मीडिया का पागलपन हास्यपद लग रहा था। मीडिया भी जमकर, एकदम जमकर जो है पागल, पगलाई हुई थी और कह रही थी एबीपी ही जीतेगा। उसके बाद इंडिया गठबंधन की जीत के नारे भी उतने ही मजेदार हैं। हकीकत ये है कि सिर्फ लेफ्ट की एक तरफा जीत हुई है। कांग्रेस और आरजेडी के संगठन ही नहीं, अंबेडकरवादी बसपा ने भी अलग से चुनाव लड़ा था। एक सीट जहां लेफ्ट के उम्मीदवारों को टिकट कैंसिल हुआ तो वहां उसे समर्थन दिया गया। खैर, नौ सालों से तोड़े जाने की कोशिश के बाद भी वहां एबीवीपी का ना जीत पाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। कितना अच्छा होता कि सत्ता एक विश्वविद्यालय को अपनी तरह से काम करने देती। ऐसा क्या है कि देश में अलग-अलग तरह का विश्वविद्यालय भी बर्दाश्त नहीं होता है। इस तरीके से जो है अशोक कुमार पांडे ने अपनी जानकारी साझा की। अजय पटेल इस पूरी जानकारी को साझा करते हुए लिखते हैं कि बसपा की तरफ से प्रत्याशी प्रियांशी आर्या ने जेएनयू के छात्र संघ में एबीवीपी के अर्जुन आनंद को 926 वोटों से हराकर जीत दर्ज कर ली है। वो पहले दलित क्लियर महिला प्रत्याशी होने के साथ साथ सेंट्रल पैनल में जीत दर्ज कराने वाली बीएसपी की पहली उम्मीदवार भी है। तो अभी जोरों से सोशल मीडिया पर इस इन तमाम खबरों को शेयर किया जा रहा है। ट्रेंडिंग में है कि कैसे भाजपा जो है चुनाव हार गई है। यहाँ पर भाजपा की जो संगठन है वो बुरी तरीके से पिट गई है, लेकिन सपने ऊंचे ऊंचे देखे जा रहे हैं। 400 पार, खैर 400 पार में तो अभी वक्त है, चुनाव होने दीजिए, क्या रिजल्ट आता है ये तो बात की बात है। लेकिन अभी फिलहाल भारतीय जनता पार्टी में जीत का जश्न कुछ इस तरीके से मनाया जा रहा है क्योंकि एबीवीपी के छात्र संघ के जो लोग हैं वो बुरी तरीके से हार गए हैं। अब इसे जीत या हार के तौर में मनाए ये तो भाजपा वाले ही जाने और उनके, उनसे जुड़े हुए संगठन के लोग ही जाने कि वो किस तरीके से इसको सेलिब्रेट करेंगे। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।